आप देख रहे हैं JK News Today. 9 जून 2024 यानी कि एतवार को Jammu Kashmir के रियासी में एक यात्री बस पर टेरर अटैक होता है, जिसमें 9 लोगों की जान चली जाती है और 33 लोग घायल हो जाते हैं। 11 जून को कठुआ के हीरानगर के एक गांव में दूसरा टेरर अटैक होता है, जिसमें एक सीआरपीएफ का जवान की मृत्यु हो जाती है। इस अटैक के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने दो टेररिस्ट को मार गिराया। 11 और 12 जून की देर रात भदरवाह में तीसरा अटैक होता है, जिसमें छह लोग घायल हो जाते हैं। घायलों में पांच सेना के जवान और एक एसपीओ शामिल है। 12 जून को सर्च ऑपरेशन के दौरान डीआईजी Jammu सांबा कठुआ रेंज और एसएसपी कठुआ की गाड़ियों पर आतंकियों ने फिर से हमला किया, लेकिन इसमें कोई कैजुअलिटी नहीं होती है। इन सभी जगहों में सर्च ऑपरेशंस चल रहे हैं। Jammu में युवा अपना रोष प्रकट करते हुए अलग-अलग जगहों पर प्रदर्शन कर रहा है। फारूक अब्दुल्ला, जो कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष हैं, उन्होंने इन terror attacks पर ये कहा।
I've always told you, terrorism is not going to end unless there is understanding between the two nations.
वहीं वकार रसूल, प्रेसिडेंट जेकेपीसीसी ने कांग्रेस की तरफ से ये कहा।
हम चाहते हैं, कांग्रेस चाहती है कि Jammu Kashmir की हालात सुधरे, ये मिलिटेंसी फ्री जोन बने, यहाँ जो ये टेररिस्ट आ रहे हैं इनको रोका जाए, जो ये किलिंग हो रही है इसको रोका जाए।
बीजेपी भी इस अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट पर अपना दुख प्रकट कर रही है। उसी के साथ यूथ भी सोशल मीडिया में इस इंसिडेंट की निंदा करते हुए एक हैशटैग वायरल कर रहा है, आईज ऑन रियासी हीरानगर डोडा। ऐसी और अपडेट्स देखने के लिए देखते रहिए JK News Today.